हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जितनी भी वीडियोस मैं अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंच जाए। बात करेंगे Affle India लिमिटेड की, जिसके अंदर आज के दिन की जो क्लोजिंग हुई है 1.78% की तेजी के साथ एक हज़ार पचासी रुपये जाके उन्नीस रुपए की बढ़त के साथ क्लोजिंग हुई है। हाई की अगर बात करें तो स्टॉक ने ऑलमोस्ट ग्यारह सौ बारह रुपए का हाई भी लगाया। लास्ट क्लोजिंग एक हज़ार छियासठ रुपए पे थी। कंपनी काफी अच्छी है, ग्रोथ भी अच्छी खासी दिखाई है कंपनी ने। बीते पांच दिनों की बात करें तो पांच परसेंट के आसपास की तेजी रही है। एक महीने में छह परसेंट, छह महीने की बात करें तो सत्रह परसेंट के आसपास की तेजी रही है और इस रेंज में स्टॉक ने काफी अच्छे समय तक जो है कॉन्सोलिडेट भी किया है। अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो स्टॉक ऑलमोस्ट साढ़े ग्यारह सौ रुपए के लेवल पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। हालांकि जो अपडेट निकल कर आया है उसकी वजह से एक अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम जो है Affle India के अंदर बनता हुआ नजर आ सकता है। एक साल की परफॉर्मेंस देखें तो साढ़े दस परसेंट नेगेटिव है, जबकि पांच साल में पांच सौ चवालीस परसेंट के रिटर्न्स हैं। हालांकि लिस्टिंग देखें तो नौ अगस्त दो हज़ार उन्नीस को लिस्टिंग हुई थी, क्योंकि मैक्सिमम रिटर्न्स भी आपको पांच सौ चवालीस परसेंट के ही देखने को मिल रहे हैं। काफी अच्छी ग्रोथ रही है स्टॉक की। हाई की अगर बात करें तो पंद्रह सौ रुपए के आसपास का हाई लगाकर स्टॉक ने यहाँ पे कॉन्सोलिडेट किया है और एक अच्छी रिकवरी जो है Affle India के अंदर बनती हुई नजर आ रही है। सितंबर क्वार्टर की अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो कंपनी का जो रेवेन्यू रहा है ऑलमोस्ट 133 करोड़ के आसपास का रहा और नेट प्रॉफिट देखें तो ऑलमोस्ट 18 करोड़, जो कि प्रीवियस क्वार्टर को बीट करती नजर आई कंपनी। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में आप देखें 19.89 था, जो कि पहले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर वन के अंदर 16.78 के आसपास का था। क्वांटिटी ट्रेड बीएसई पे इक्कीस हजार नौ सौ उनतालीस शेयर्स, डिलीवरी छह हजार नौ सौ छियासठ शेयर्स की ऑलमोस्ट 31% के आसपास की रही है आज के दिन में। अपडेट की बात करें तो आज का ही अपडेट है ट्वेंटी थर्ड नवंबर का, और अपडेट में यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि further to our letter dated 17 November 2023 where the company had intimated filing of 5 patent in India, this is to inform that the company has additionally filed 10 new patent in India on November 2022। तो यहाँ पे 10 नए पेटेंट जो है Affle India की तरफ से जो है कर दिए गए हैं। और कहीं ना कहीं अगर उनकी बात करें तो system and methods for transferring personalised machine learning, artificial intelligence models and data, तो ये सारे के सारे जो है पेटेंट जो है वो यहाँ पे कंपनी की तरफ से एडिशनली जो है यहाँ पे ले लिए गए हैं। और इनमें जो है अब Affle India के अंदर जो टारगेट्स की अगर मैं बात करूं, इसके बाद जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जो टेन नए पेटेंट्स जो हैं कंपनी ने अपने नाम पे ले लिए, तो ऐसे में एक बड़ी उम्मीद की जा रही है कि स्टॉक हमें फर्दर बड़ी रैली की तरफ लेकर जा सकता है, क्योंकि लगातार जो कंसोलिडेशन फेज चल रहा था उसको ब्रेकआउट देने के लिए ये न्यूज काफी जरूरी थी। और दस नए पेटेंट जो है कंपनी ने यहाँ पे अपने नाम पर कर लिए हैं। यहाँ पे क्लियरली मेंशन है कि has additionally Filed ten new patents in India. दस नए पेटेंट जो है फाइल कर दिए हैं Affle India ने, जिसकी वजह से स्टॉक में एक बड़ी तेजी हमें आने की पूरी उम्मीद है। अगर आप बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग से डेली का तीन से चार हज़ार तक का प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, साथ में स्टॉक से रिलेटेड अपडेट्स रेगुलर पाना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जहां पे मैं डेली एक से दो डेमो कॉल भी देता हूं और इस एक से दो डेमो कॉल से आप प्रॉफिट प्लस लर्निंग दोनों ही कर सकते हैं। और Telegram Channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। टेक्निकल चार्ट की बात करें तो स्टॉक का जो मेन सपोर्ट है ऑलमोस्ट एक हज़ार दस रुपए की रेंज में है। एक हज़ार के आसपास एक मेन सपोर्ट है स्टॉक का। रेजिस्टेंस की बात करें तो ऑलमोस्ट साढ़े ग्यारह सौ रुपये, ग्यारह सौ साठ रुपए की रेंज में एक रेजिस्टेंस है। जब तक स्टॉक इस रेंज से बाहर नहीं निकलेगा तब तक स्टॉक में एक ब्रेकआउट नहीं होगा। अगर ब्रेकआउट का हमें वेट करना है तो साढ़े ग्यारह सौ, ग्यारह सौ साठ रुपए के लेवल के अगर ऊपर निकलेगा तो एक पॉजिटिव ब्रेकआउट की उम्मीद की जा सकती है, और एक हज़ार रुपए के नीचे जब तक नहीं निकलेगा तब तक एक ब्रेकडाउन की उम्मीद नहीं की जा सकती है। तो हालांकि न्यूज़ काफ़ी अच्छी निकल कर आई है Affle India की, दस नए पेटेंट फाइल कर दिए कंपनी ने, और ऐसे में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की काफ़ी उभरती हुई कंपनी है। रिटर्न्स के मामले में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ रही है, चार साल के अंदर पाँच सौ परसेंट से ऊपर के रिटर्न बना कर दिए। तो एक खरीदारी का अच्छा मौका जो है करंट लेवल्स पे Affle India के अंदर आप कंसीडर कर सकते हैं।